हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम स्पाइसी वाला chicken curry की रेसिपी। जब मन हो एकदम स्पाइसी खाने का तो इसे ज़रूर बनाने का। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और पूरी वीडियो को एंड तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, मैं आज chicken बनाऊंगी पतीले में। तो इसके लिए मैंने गैस पे पतीला रखा है और इसमें डालेंगे तेल। तेल थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, नॉर्मल सब्जी से थोड़ा सा ज़्यादा। और यहाँ पे लिए हैं खड़े मसाले, दो तेज़पत्ता, लौंग चार से पाँच, दो सूखी लाल मिर्च और दालचीनी और एक चम्मच जीरा और काली मिर्च। इन सभी को जो है गरम तेल में डाल देंगे और हल्का सा इन्हें पका लेंगे दस सेकंड के लिए। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है प्याज। तो मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स तीन मीडियम साइज़ प्याज लिए थे जो कि मैंने चॉप कर रखे हैं।
गैस का फ्लेम कर देंगे मीडियम टू लो और प्याज को हमें तब तक भूनना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन से थोड़ा सा ज़्यादा डार्क ना हो जाए। तो एक बार मिक्स करने के बाद जो है इसे दो से तीन मिनट के लिए जो है ढक के पका लेंगे और उसके बाद जो है फिर से ढक्कन हटाएंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। प्याज हमारा जले ना तो इसके लिए जो है ढक्कन हटा के एक बार इसे फिर से मिक्स करना है ताकि जो प्याज है वो अच्छे से भुन सके। तो अब जो है दोबारा इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक के पका लेंगे और जब दो से तीन मिनट हो जाए तो ढक्कन हटाएंगे। उसके बाद जो है प्याज को फिर से मिक्स कर लेंगे और इसे तब तक भून लेंगे जब तक कि ये डार्क ब्राउन ना हो जाए। तो यहाँ पे जो है प्याज हमारा डार्क ब्राउन हो चुका है, देख सकते हैं आप, इतना ही हमें प्याज को भूनना है। तो बस अब यहाँ पे जो है दो चम्मच मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट प्याज में डाल दिया है। तो इसका कच्चापन दूर करने के लिए जो है इसे एक मिनट के लिए पका लेंगे प्याज के साथ। और जब एक मिनट हो जाए तो उसके बाद जो है मैंने यहाँ पे लिया है दो से तीन हरी मिर्च जो कि मैंने बारीक चॉप करी हुई है। साथ ही मैंने यहाँ पे टमाटर लिए हैं तीन जो कि मैंने चॉप कर रखे हैं। और यहाँ पे डाल देंगे नमक एक चम्मच ताकि जो टमाटर है वो हमारे अच्छे से गल सके। तो इसके लिए जो है एक बार करछी से अच्छे से सभी को मिक्स कर लेंगे ताकि जो टमाटर है वो जल्दी सॉफ्ट हो जाए। और उसके बाद जो है इसे दो से तीन मिनट के लिए फिर से ढक के पका लेंगे। ढक के पकाने से जो है टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। और ये देखिए जो टमाटर है ना हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो एक बार इसे करछी से अच्छे से मिक्स करके इस तरीके से प्रेस कर लेंगे ताकि जो टमाटर है वो अच्छे से गल सके। तो जब टमाटर गल जाए तो अब इसमें डालेंगे हम सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच डाला है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डाला है लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच डालेंगे यहाँ पे धनिया पाउडर। साथ ही यहाँ पे डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच डालेंगे नमक। ध्यान रहे नमक हमने पहले भी डाला हुआ है। और यहाँ पे डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच गरम मसाला या chicken masala जो भी आपके पास हो। तो बस इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों को तब तक भून लेंगे जब तक कि इसमें से जो तेल है वो सेपरेट ना हो जाए। फ्रेंड्स, मैं chicken बना रही हूँ एकदम स्पाइसी, तो इसलिए मैंने जो है मसालों का इस्तेमाल ज़्यादा करा है।
आप अपने हिसाब से मसाले डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और यहाँ पे देखिए जो मसाले हैं वो टमाटर प्याज के साथ अच्छे से पक चुके हैं, तेल भी सेपरेट हो चुका है। तो अब मैंने यहाँ पे जो है वन के जी से थोड़ा सा ज़्यादा जो है chicken लिया है तो chicken को जो है मसालों के ऊपर डाल देंगे। और chicken को डालने के बाद जो है इसे मसालों के साथ जो है कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए जो है हमें chicken को भूनना है मसालों के साथ। Chicken को ज़रूर भुने मसालों के साथ, इससे जो टेस्ट है ना बहुत अच्छा आता है और जो chicken का कलर है ना वो भी एकदम खिल के आता है। तो पाँच से छः मिनट हो जाए भूनते हुए तो अब जो है इसे ढक्कन लगा के पका लेंगे कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए। ढक के पकाने से जो chicken है वो बहुत जल्दी पकता है भाप से, यहाँ पे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। तो जो है इसे एक बार फिर से ढक्कन हटा के एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि जो chicken का जो मसाला है ना वो नीचे से जले ना, तो इसलिए इसे जो है बीच में चलाते रहें और फिर से इसे ढक्कन लगा देंगे और फिर से इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। और फिर से जो है पाँच से सात मिनट बाद ढक्कन हटाएँगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड जब इस तरीका का हो जाए ना, जब chicken से जो है तेल रिलीज़ हो जाए तो उसके बाद ही जो है इसमें पानी का इस्तेमाल करें, उससे पहले नहीं। तो एक बार इसे फिर से एक से दो मिनट के लिए हम पका लेंगे, भून लेंगे और उसके बाद जो है यहाँ पे पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है। तो एक गिलास पानी डालने के बाद जो है इसे ग्रेवी के साथ एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो है बाकी का पानी का हम इस्तेमाल करेंगे। तो जब एक बार अच्छे से मिक्स हो जाए तो फिर से मैंने यहाँ पे जो है आधी गिलास पानी लिया है। फ्रेंड्स पानी आप जो है ग्रेवी जितना भी आप रखना चाहें तो आप उस हिसाब से पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मैं इसे बना रही हूँ चावल के साथ, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करा है। और इसे ढक के पका लेंगे कम से कम 12 से 15 मिनट के लिए। फ्रेंड्स ढक के पकाने से chicken है बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है। अगर आप इसे कुकर में बनाना चाहते हैं तो सेम यही प्रोसीजर फॉलो करें, लेकिन जो कुकर में है सिर्फ दो सीटी में ही chicken पक जाता है, तो इसलिए कुकर में सिर्फ दो सीटी लगाएँ। और यहाँ पे मुझे जो है 12 से 15 मिनट हो चुके हैं chicken को पकाते हुए, तो मैं इसका ढक्कन हटाऊंगी और ये देखिए chicken को एक बार जो है फिर से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ना चेक कर लेंगे कि जो chicken है वो पका है या नहीं, तो इसलिए जो है मैं एक पीस उठा लूँगी और जो है चम्मच से इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। तो यहाँ पे जो है chicken मुझे अभी हल्का सा जो है टाइट लग रहा है, यानी कि पका नहीं है। तो फिर से मैं इसे एक बार मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद जो है इसे ढक के फिर से पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। तो फ्रेंड्स इस स्टेज में आप नमक चेक कर सकते हैं कि आपने नमक ठीक डाला है या नहीं डाला है। और पाँच मिनट बाद देखिए जो chicken है ना वो हमारा पक चुका है। अब कहेंगे पता कैसे चलेगा, तो ये देखिए जो chicken के जो लेग होते हैं ना, तो ये जो लेग है वो अपना जो है मांस छोड़ देती है, तो समझिए कि हमारा जो chicken है वो पक चुका है। तो बस अब जो है गैस को कर देंगे बंद और इसे करेंगे हम एकदम गर्मा गर्म सर्व। तो फ्रेंड्स, कैसे लगी आपको मेरी आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तब तक के लिए फ्रेंड्स, टाटा, बाय बाय।